Hello students, Sachin math classes में आपका स्वागत है। हम क्लास ट्वेल्थ का चैप्टर नाइन कंटिन्यू है हमारा। हमारा एक्सरसाइज 9.4 के ऊपर बात करेंगे। इसमें हम सेपरेशन वेरिएबल को सेपरेट करके उनका इंटीग्रेशन करना सीखेंगे। अगर आपने इंटीग्रेशन नहीं किया है तो मैंने इंटीग्रेशन पे स्पेशल लेक्चर्स अपलोड किए, उधर जाके आप देख सकते हैं, और मैं डिस्क्रिप्शन पे भी लिंक दूंगा, उधर जाके आप देख सकते हैं। तो एक्सरसाइज 9.4 में आज हमारा जो क्वेश्चन रहेंगे वो दो टाइप के रहेंगे, और दोनों हमारे जो वेरिएबल है एक्स और वाई का, उनको सेपरेट करके अलग अलग करके और उनका हम इंटीग्रेशन करेंगे, उनसे हम पार्टिकल सॉल्यूशन और जनरल सॉल्यूशन निकालना सीखेंगे। तो इस लेक्चर में आज मैं क्वेश्चन वन टू टेन लूँगा और अगला लेक्चर जो लेक्चर फाइव रहेगा उसमें मैं टेन टू जो बचेंगे उतने क्वेश्चन सारे इसमें कवर करने की कोशिश करूँगा। तो अभी हम चलते हैं कि क्या होता है सेपरेशन ऑफ वेरिएबल्स मेथड। तो इसके ऊपर बात करेंगे कि ये मेथड कौन सा होता है स्टूडेंट्स। तो इसमें क्या रहेगा स्टूडेंट्स, हमें दिया होगा, मैं फर्स्ट पे बात कर रहा हूँ कि पहला मेथड क्या रहेगा। हमें d y by d x is equal to, हमें कोई भी एक्स का वेरिएबल देगा ओनली, पहले में किसका देगा ओनली एक्स का वेरिएबल देगा ओनली वाई के साथ। ये d y by d x equation दे देगा, इधर हमारे जो वेरिएबल देगा, जो भी इक्वेशन देगा वो हमारी एक्स की देगा ओनली। तो प्लीज, तो इधर क्या रहेगा d y by d x, ये एफ एक्स रहेगा, तो हमारा ये एक्स है ये कहाँ चला जाएगा, इसकी इधर चला जाएगा। तो हम इसको क्या लिखेंगे, d y by d x is equal to f x d x. X इधर से कैंसिल, ये अच्छा इधर से कैंसिल हो जाएगा, ये उस चला गया। अब क्या कर देंगे इसको हम इंटीग्रेशन, इंटीग्रेशन बोथ साइड, क्या करेंगे इंटीग्रेशन बोथ साइड। तो क्या करेंगे d y by d x integration का sign is equal to integration f x d x, ये हमारा सॉल्यूशन रहेगा। इसका हम इंटीग्रेशन कर देंगे, इसका इंटीग्रेशन कर देंगे और बाद में जब इसका सोल्व करने के बाद क्या हो जाएगा प्लस सी, जब हम इनका इंटीग्रेशन कर देंगे तो प्लस हमारा सी हो जाएगा। ये हमारा होगा स्टूडेंट्स जनरल सॉल्यूशन। ये हमारा मेथड वन था जिसमें हमारा ओनली एफ एक्स का एक वेरिएबल रहेगा। अब हम सेकंड मेथड पे बात करेंगे जिसमें एक्स और वाई दोनों वेरिएबल रहेंगे। तो चलते हैं सेकंड पे। सेकंड में हमारा क्या गिवन रहेगा student, d y by d x is equal to f x g y, हमारा दोनों वेरिएबल गिवन रहेंगे। इस टाइप में क्या रहेगा हमारा g y is not equal to zero रहेगा स्टूडेंट्स। अगर ये जीरो हो जाएगा तो पूरा जीरो हो जाएगा, फिर हमारा is not equal to zero. तो क्या रहेगा स्टूडेंट्स, इसमें क्या रहेंगे, देखो d y by d x, y का वेरिएबल हम वाई डी वाई के नीचे लिखेंगे तो हमारा क्या हो जाएगा जी वाई, और एफ एक्स का वेरिएबल कहाँ लिखेंगे हम जी एक्स के साथ, तो ये इसके साइड चला जाएगा, ये हो जाएगा डी एक्स। हम ऐसे लेंगे क्योंकि वाई का हम वाई के नीचे लेंगे, मतलब वाई का नीचे वाले कोई बात नहीं कि नीचे ही लेंगे हम, जो हमारा जहाँ पे मल्टीप्लाई में रहेगा तो इधर डिवाइड में आएगा, इधर डिवाइड में रहेगा तो हमारा इधर मल्टीप्लाई में आएगा। मतलब हम वाई का वेरिएबल वाई के साथ करेंगे और डी एक्स का एक्स के साथ। और अब क्या करेंगे इंटीग्रेशन बोथ साइड, तो हम इसका इंटीग्रेशन करेंगे वाई के रेस्पेक्ट में और इसका करेंगे एक्स की रेस्पेक्ट में, और हमारा क्या हो जाएगा प्लस में सी। स्टूडेंट्स ये रहेगा हमारा सेकेंड टाइप।
ये। तो हम इस प्रकार आज दो मेथडों के ऊपर बात करेंगे, जो हमारे सेपरेशन ऑफ़ वेरिएबल है उसके ऊपर। अब चलते हैं क्वेश्चन की तरफ़ की क्वेश्चन क्या देखते हैं। चलते अब स्टूडेंट देखो क्वेश्चन वन हमें क्या दिया हुआ है? Find the general solutions of the following question हमें ये दिया हुआ है, दिया हुआ है d y by d x is equal to one minus cos x upon one plus cos y students हमें किस टाइप का दिया हुआ है? ये क्वेश्चन हमें मेथड वन का दिया हुआ है। देखो इसमें क्या है? D y by d x d y by d x is equal to f x only हमें किसका वेरिएबल दिया हुआ है? एफ़ एक्स का। एक एक एक्स एक्स का वेरिएबल है हमारा। तो हम स्टूडेंट्स इसको कैसे सोल्व करेंगे देखो। मैंने बताया था एक्स का है तो एक्स तो उस साइड चला जाएगा। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? D y is equal to minus cos x one minus cos x upon one plus cos x ये हो गया और ये उस साइड चला जाएगा तो डी एक्स हो जाएगा स्टूडेंट्स अब क्या करेंगे? इंटीग्रेशन बोथ साइड मैंने बताया था इस टाइप का फॉर्म बन रहा है ये, क्योंकि ओनली एक्स का है तो हमें एक्स का इस साइड ले गए एक्स का वेरिएबल एक्स के साथ कर दिया। अब इंटीग्रेशन बोथ साइड कर दिया। जब y का इंटीग्रेशन करेंगे तो स्टूडेंट्स हमारा क्या डी वाई का करेंगे तो क्या हो जाएगा? Y हो जाएगा हमारा इज इक्वल टू इंटीग्रेशन का sign one minus cos x को क्या लिख सकते हैं? Two sine square x by two लिखेंगे upon one plus cos x को क्या लिखेंगे? Two cos square x by two और डी एक्स का डी एक्स हो गया। टू से टू कैंसिल हो गया स्टूडेंट्स हमारा। तो अब देखो क्या बनेगा इधर इंटीग्रेशन का साइन इस sine square upon cos square क्या बढ़ जाएगा? Tan square x by two d x ये हो गया हमारा। अब देखो y is equal to tan square का इंटीग्रेशन क्या होता है स्टूडेंट्स हमारा? सीकेंट एक्स क्या होता है? Secant x secant x by sorry students हम tan square x by two को क्या लिखेंगे? Secant square x by two minus one जो हमारी ट्रिग्नोमेट्री प्रॉपर्टी है। इंटीग्रेशन का sign as it is d x हम ये लिखेंगे हम। अब देखो students y is equal to secant square x by two का इंटीग्रेशन हमारा क्या होता है? टेन एक्स बाई टू क्या होता है? टेन एक्स बाई टू अब एक्स बाई टू का करेंगे तो स्टूडेंट्स हमारा टू चला जाएगा ऊपर माइनस अब वन का करेंगे तो वन का हम किसी भी कांस्टेंट टर्म का करते हैं, जिसकी रिस्पेक्ट में करेंगे वही वेरिएबल हमारा आ जाएगा तो इधर क्या आ जाएगा? एक्स और हमारा प्लस में सी तो स्टूडेंट्स ये आया हमारा इसका आंसर अब चलते हैं स्टूडेंट्स नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ कि हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें दिया हुआ है d y by d x is equal to under root four minus y square क्या दिया हुआ है? फोर माइनस वाई स्क्वायर अब देखो स्टूडेंट्स हमें एक ही वेरिएबल दिया हुआ है। देखो हमारी कौन सी फॉर्म बन गई? D y by d x is equal to f y only f y एक ही वेरिएबल वाली फॉर्म बन रही है हमारी। तो स्टूडेंट्स हम इसको क्या लिख सकते हैं? D y by d x ये इसके नीचे आ जाएगा। Under root four minus y square is equal to d x ये उस साइड चला जाएगा डी एक्स और ये हमारा इस तरफ़ आ जाएगा। अब क्या कर देंगे हम? इंटीग्रेशन इंटीग्रेशन बोथ साइड तो इंटीग्रेशन लगा दिया हमने दोनों d y by d x under root four minus y square is equal to integration d x दोनों का साइड हमने लगा दिया, देखो इंटीग्रेशन का साइन। अब स्टूडेंट देखो, इस साइड हमें मैंने एक इंटीग्रेशन में आपको जब कराया था तो फॉर्मूला लिखवाया था d y by d x जो भी हमारा रहेगा वाई रहेगा, जो फ़ंक्शन रहेगा उसके रिस्पेक्ट में करेंगे तो a square minus y square या जो भी हमारा फ़ंक्शन रहेगा वो। उसका हमारा क्या रहेगा student sine inverse y by a plus c ये हमारा फॉर्मूला रहेगा स्टूडेंट तो अब देखो, इसका ये हमारे उसी फॉर्म में बन रहा है बिल्कुल। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं? साइन इनवर्स वाई का कितनी वैल्यू हमारी? वाई है ओनली और ए की वैल्यू कितनी है हमारी? इसको किसका स्क्वायर लिख सकते हैं? टू का स्क्वायर लिख सकते हैं। तो y by two plus c is equal to d x d x का करेंगे तो क्या आएगा हमारा? एक्स तो स्टूडेंट्स ये होगा हमारा आंसर इसका। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ़ कि नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? क्वेश्चन नंबर थ्री अब देखो नेक्स्ट क्वेश्चन हमें क्या दिया हुआ है? D y by d x plus y is equal to one हम इसमें क्या करेंगे देखो? तो हमारी कौन सी फॉर्म हो गई स्टूडेंट्स ये? D y by d x is equal to f y हमारी सिंगल वेरिएबल फॉर्म हुई है ओनली हमारी, क्योंकि हम इसको क्या लिख सकते हैं? D y by d x is equal to one minus y तो स्टूडेंट देखो हमारी सिंगल फॉर्म बन गई ओनली वाई की फॉर्म में। अब क्या कर देंगे? इंटीग्रेशन बोथ साइड क्या कर देंगे? Integration both side integration both side कर दिया तो स्टूडेंट जो हमारी वाई की है वो वाई के नीचे ले आएँगे। तो d y by d x one minus y is equal to d x ये लिख सकते हैं स्टूडेंट हम। अब इंटीग्रेशन बोथ साइड का साइन लगा दिया मैंने। अब देखो, इसको हम क्या लिख सकते हैं? इसको हम, मैंने बताया था, इसका इंटीग्रेशन में आपको बहुत बार मैंने पढ़ाया था, इसको हम क्या लिख सकते हैं? Log one minus y is equal to x d x का करेंगे तो क्या होगा? एक्स प्लस हमारा क्या हो जाएगा? सी स्टूडेंट तो ये होगा हमारा इसका आंसर। मैंने स्टूडेंट्स आपने अगर इंटीग्रेशन नहीं किया है तो मैं फिर बोल रहा हूँ, आप, मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा, उधर से आप इंटीग्रेशन कर सकते हो। और डिफ्रेंशिएशन भी नहीं किया है तो भी आप जाके वहाँ से कर सकते हो, क्योंकि अगर आप इंटीग्रेशन और डिफ्रेंशिएशन आपने नहीं सीखा है तो Differential इक्वेशन आपको समझ में बिल्कुल भी नहीं आएगी। स्टूडेंट्स अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर फोर की तरफ़ की क्वेश्चन नंबर फोर हमारा क्या दिया हुआ है। स्टूडेंट चलते हैं क्वेश्चन फोर पे। क्वेश्चन फोर हमें क्या दिया हुआ है? Secant square x tan y d x plus secant square y tan x d y is equal to zero students इसमें आपको स्टूडेंट्स दिख ही रहा होगा कि दो वेरिएबल हैं, हमारे एक्स के भी हैं और वाई के भी है। तो हमारे स्टूडेंट्स कौन सी फॉर्म बन जाएगी? D y by d x is equal to f x f y हमारी दो वेरिएबल दिया हुआ है, उस वाली फॉर्म बन जाएगी। तो स्टूडेंट्स देखो, अब हम इसको क्या करेंगे? इस टाइप के क्वेश्चन में हम करेंगे secant square x tan y d x और दूसरी टर्म को हम दूसरी तरफ़ ले जाएँगे तो ये क्या हो जाएगा minus secant square y Tan x d y. हम इसको ऐसे लिख सकते हैं, मैंने कुछ नहीं किया बस स्टूडेंट्स, इसको सेम रखा, इसको हम दूसरी साइड लेके चले गए, तो मैंने ऐसे लिख दिया। अब आपको स्टूडेंट्स नजर आ रहा होगा कि हम y के वेरिएबल को एक तरफ कर सकते हैं और x के वेरिएबल को हम एक तरफ कर सकते हैं। तो वेरिएबल्स को अलग अलग तरफ लेके जाएंगे। देखो इधर dx है, इधर मैं dx वाले रख देता हूँ, तो सीकेंट स्क्वायर x, इधर हमारा टेन है तो इधर आ गया टेन एक्स, ये dx हो गया, हमारे x के वेरिएबल एक तरफ आ गए। इधर क्या था माइनस सीकेंट स्क्वायर वाई, और इधर से टेन वाई हमारा इधर आ जाएगा, तो टेन वाई और ये डी वाई। स्टूडेंट देखो अब हमारे वेरिएबल्स अलग अलग हो गए दोनों, और एक्स की एक्स की रेस्पेक्ट में आ गए और वाई के वाई वाली रेस्पेक्ट में आ गए। अब क्या करेंगे, इंटीग्रेशन बोथ साइड। क्या करेंगे हम, इंटीग्रेशन बोथ साइड स्टूडेंट्स। अब इसके बाद अब आपको नजर आ रहा होगा कि इसका इंटीग्रेशन हम कैसे करें। स्टूडेंट्स इसका इंटीग्रेशन हम कैसे करें, बाय सब्स्टिट्यूशन मेथड मैंने इंटीग्रेशन में पढ़ाया था आपको कि हम टी पुट कर लें। क्या पुट कर ले, टी, टी को क्या पुट करें, टेन एक्स। और इधर इसमें भी हम सिमिलरली करेंगे स्टूडेंट्स, जो इसमें करेंगे वो इसमें करेंगे, तो इसमें भी हम कुछ भी आप पुट कर लो, t is equal to tan y, ये हो गया स्टूडेंट हमारा। तो पुट कर लिया स्टूडेंट्स। इसको स्टूडेंट्स अलग अलग मान लो क्योंकि बाद में प्रॉब्लम होगा, तो हम इसको v मान लेते हैं, v मान लिया स्टूडेंट। अब देखो इसका क्या करेंगे, डिफ्रेंशिएशन करेंगे, तो d t upon d x, तो कितना टेन एक्स का करेंगे डिफ्रेंशिएशन, तो क्या जाएगा सीकेंट स्क्वायर एक्स, तो d t upon secant square x is equal to d x आ गया स्टूडेंट हमारा। और इधर v का करेंगे d v upon d y, तो इधर कितना हो जाएगा सीकेंट स्क्वायर वाई, तो क्या हो जाएगा students d v upon secant square y is equal to d y. ये हमारी दोनों वैल्यू आ जाएगी स्टूडेंट्स। उसके बाद देखो क्या करेंगे, उसके बाद हम नेक्स्ट पेज पे चलते हैं। देखो हम क्या करेंगे, इधर dx की जगह हम dx की वैल्यू पुट करेंगे इधर, और dy की जगह हम dy की वैल्यू, जो हमारी नई वैल्यू आई है हमें t put करने के बाद, तो हमारी क्या आएगी integration secant square x upon tan x. Tan x हमने क्या पुट किया है, टी पुट किया है, तो टी ले लिया। dx की वैल्यू कितनी आई है, d t upon secant square x is equal to integration का साइन, माइनस को हम बाहर ले लेते हैं। अब secant square y as it is, tan y को हमने क्या पुट किया है, we put किया है, और डी वाई की वैल्यू हमारी क्या आई है, d v upon secant square y. तो सीकेंट स्क्वायर एक्स से secant square x, secant square y से सीकेंट स्क्वायर वाई कैंसिल। अब स्टूडेंट देखो इधर हमारा क्या बच गया, one by t d t, ये बच गया is equal to minus one upon v d v, हमारा ये बच गया स्टूडेंट्स। अब वन बाई टी का हम करते हैं इंटीग्रेशन, तो हमारा क्या होता है log, log t is equal to minus, इसका करेंगे तो स्टूडेंट्स हमारा क्या हो जाएगा माइनस लॉग we, और हम क्या हमारा प्लस क्या हो जाएगा, अब सारी टर्म लॉग में आई तो प्लस कांस्टेंट क्या आ जाएगा हमारा लॉग सी, ये हो जाएगा स्टूडेंट्स। अब देखो minus log v is equal to log c plus log t. अब v की वैल्यू हमारी देखो, हमने v क्या लेट किया था? टेन वाई तो v की जगह v क्या किया था? टेन वाई और x t क्या पुट किया था? टेन एक्स हम v की जगह और t की जगह उसकी वैल्यू पुट कर देते हैं। तो माइनस लॉग v की वैल्यू क्या पुट किया था हमने? Tan y is equal to log c plus log t की वैल्यू हमारी क्या थी? टेन एक्स ये हो गया स्टूडेंट हमारी। तो ये हो गया हमारा आंसर। अब चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्वेश्चन नंबर फाइव की। क्वेश्चन नंबर फाइव क्या हमारा? क्वेश्चन नंबर फाइव हमें दिया हुआ है ई की पावर एक्स प्लस ई की power minus x d y minus e की पावर एक्स माइनस ई की power minus x d x is equal to zero. So students आपको देख रहा होगा ओनली वेरिएबल तो हमारे क्या है, सिंगल वेरिएबल क्वेश्चन है हमारा। आपको देखने से पता लग रहा है वाई का कोई वो ही नहीं है हमारे, इसमें कोई वेरिएबल नहीं है। तो हम स्टूडेंट्स मैंने आपको बताया था कि आए तो हम क्या करेंगे, दोनों वेरिएबल्स को अलग अलग लिख लेंगे दोनों साइड। ई की पावर एक्स प्लस ई की power minus x d y is equal to, ये उस साइड जाएगा तो पॉजिटिव हो जाएगा, ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर एक्स, ये क्या हो गया स्टूडेंट्स हमारा डी एक्स। ऐसे लिख सकते हैं। अब देखो डी वाई हो गया हमारा इस तरफ, तो ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर एक्स, तो ई की पावर वाले को हम एक्स वाले को सारों को एक साइड लिखेंगे तो ये इसके अपॉन में आ जाएगा मल्टीप्लाई में, तो तो ई की पावर एक्स प्लस ई की power minus x d x, ये हो गया स्टूडेंट हमारा। अब क्या करेंगे हम इसमें इंटीग्रेशन बोथ साइड, तो मैंने इंटीग्रेशन बोथ साइड कर दिया। अब इस डी वाई का क्या हो जाएगा स्टूडेंट्स, वाई हो जाएगा। अब इसका इंटीग्रेशन देखो, इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे, इसका इंटीग्रेशन आपको मैंने फिर फिर बता रहा हूँ, फिर हम क्या कौन सा मेथड लगाएंगे, इधर सब्स्टिट्यूशन मेथड लगाएंगे। सब्स्टिट्यूशन मेथड कैसे लगाएंगे कि हम टी पुट कर ले ई की पावर एक्स प्लस ई की पावर माइनस एक्स को, इसको हम टी पुट कर ले तो हमारा डिफरेंशिएशन क्या होगा, d t by d x is equal to e की पावर एक्स, इसका करेंगे तो माइनस ई की पावर एक्स, तो डी टी की वैल्यू कितनी है, डी टी के अपॉन में आ जाएगा ई की पावर एक्स माइनस ई की power x is equal to d x, ये हमारी आई डी एक्स की वैल्यू स्टूडेंट। अब देखो इंटीग्रेशन का साइन ये एज इट इज आ जाएगा, ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर एक्स, और नीचे वाले को हमने क्या पुट किया है स्टूडेंट, टी पुट किया है तो टी लिख दिया, और डी एक्स की वैल्यू हमारी कितनी आई है, डी एक्स की वैल्यू ये आई है, तो हम क्या लिख सकते हैं डी टी अपॉन ई की पावर एक्स माइनस ई की पावर माइनस एक्स, तो इससे ये कैंसिल हो गया, तो हमारा y is equal to integration one upon t d t बच गया। तो स्टूडेंट्स अब क्या करेंगे, देखो वन बाई टी मैंने बताया था वन बाई टी का क्या होता है, y is equal to log t plus c, तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, y is equal to log t की वैल्यू हमारी क्या आई थी स्टूडेंट्स, ई की पावर एक्स प्लस ई की power minus x plus c students. तो ये क्या होगा हमारा आंसर स्टूडेंट्स, ये इसका स्टूडेंट्स, इसको हम पार्टिकल सॉल्यूशन भी बोलते हैं इसका, सॉरी स्टूडेंट्स जनरल सॉल्यूशंस, हम इसको जनरल सॉल्यूशन भी बोलते हैं। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर सिक्स की तरफ कि क्वेश्चन नंबर सिक्स हमारा क्या है। देखो क्वेश्चन नंबर सिक्स दिया हुआ है d y by d x is equal to one plus x square bracket one plus y square, दोनों का हमें मल्टीप्लाई में दे रखा है, लेकिन क्या वेरिएबल है हमारे, दो वेरिएबल है, तो हम एक्स वाले को एक्स के नीचे लिखेंगे, वाई वाले को वाई की साइड लिखेंगे, दोनों को दोनों के साथ साथ लिखेंगे। तो हम वाई का देखो डी वाई ये मल्टीप्लाई में इस साइड जाएगा तो डिवाइड में हो जाएगा। अब देखो वन प्लस एक्स स्क्वायर और ये क्या हो गया मतलब मल्टीप्लाई में चला गया, तो दोनों वेरिएबल्स देखो डिफरेंट डिफरेंट हमारे अलग अलग हो गए, सेपरेबल वेरिएबल बन गए। अब क्या करेंगे, इंटीग्रेशन बोथ साइड, तो हमने इंटीग्रेशन बोथ साइड कर लिया स्टूडेंट्स। उसके बाद देखो, उसके बाद हम क्या करेंगे, इंटीग्रेशन करेंगे। तो स्टूडेंट्स देखो ये हमारा इंटीग्रेशन का फॉर्मूला बन रहा है d y a square plus y square. तो इसका फॉर्मूला हमारा स्टूडेंट्स क्या होता है, one by a tan inverse x by a plus c, हमारा इसका फॉर्मूला ये होता है स्टूडेंट। तो वन का हम स्क्वायर लिख सकते हैं इसको, कोई दिक्कत नहीं क्योंकि वन का स्क्वायर करोगे तो वन ही आएगा। तो हमारा क्या इधर इसका डिफ्रेंसिएशन क्या हो जाएगा, वन बाई ए, तो वन बाई ए, ए की वैल्यू वन है, वन बाई वन वन ही हो जाएगा, तो लिखने की कोई जरूरत नहीं है। तो टेन इनवर्स एक्स की वैल्यू कितनी है हमारी, वाई है इधर मतलब, तो वाई का वाई हो गया हमारा by a, y by one लिखोगे तो एज इट इज रहेगा, कोई चेंज नहीं होगा, plus c is equal to, अब देखो one plus x square, one का करेंगे तो हमारा क्या जाएगा एक्स प्लस एक्स स्क्वायर का करोगे तो क्या जाएगा एक्स क्यूब अपॉन थ्री, ये हमारा इंटीग्रेशन हो जाएगा। तो स्टूडेंट्स ये होगा हमारा आंसर। अब चलते हैं next question, question number seventh की तरफ की क्वेश्चन नंबर सेवन्थ क्या है। क्वेश्चन सेवन्थ हमें दिया हुआ है students y log y d x minus x d y is, तो क्वेश्चन सेवन दिया है y log y d x minus x d y is equal to zero students. तो इसमें भी देखो हमें दो वेरिएबल्स नजर आ रहे हैं, एक एक्स का है एक वाई का भी है, तो हमारे दो वेरिएबल्स वाले होंगे, तो दो वेरिएबल को सेपरेशन मेथड भी हमारा सेम है। क्या करेंगे हम देखो y log y d x is equal to x d y, हम ये लिख सकते हैं स्टूडेंट्स इसको। अब क्या करेंगे देखो वाई वाले को वाई की साइड लेके जाएंगे, एक्स वाले को एक्स की साइड स्टूडेंट्स। तो देखो इधर क्या है एक्स, डी एक्स हो गया, एक्स हमारा इधर आ जाएगा तो इसके नीचे हो गया, और डी वाई वाले को ये मल्टीप्लाई में तो ये हो जाएगा इसके डिवाइड में वाई लॉग वाई। अब स्टूडेंट्स क्या करेंगे, इंटीग्रेशन बोथ साइड, हमारा सेम इंटीग्रेशन बोथ साइड कर दिया। अब देखो ये क्या हो गया one by x, one by x का इंटीग्रेशन क्या होता है हमारा लॉग एक्स हो गया स्टूडेंट्स, इज इक्वल टू इसका इंटीग्रेशन देखो स्टूडेंट्स हम कैसे करेंगे, इसका इंटीग्रेशन के लिए हम सेम वही हमारा प्रोसेस रहेगा टी वाला, टी वाला। तो टी में हम किसको पुट करें, लॉग वाई को, किसको पुट करें, लॉग वाई को। तो d t upon d y लॉग वाई का क्या आ गया? वन अपॉन वाई डिफ्रेंशिएशन कर रहा हूँ स्टूडेंट्स में इधर। तो लॉग वाई का क्या आ गया? वन बाई वाई तो इधर डी टी वाई इधर चला जाएगा तो वाई मल्टीप्लाई में आ जाएगा। Y d t is equal to d y ये आ गया हमारा। तो स्टूडेंट्स डी वाई की जगह हमारी क्या value I? Y d t upon y log y को हमने क्या पुट किया था? टी किया था। वाई से वाई कैंसिल हो गया। अब देखो log x is equal to one upon t one upon t क्या क्या होता है स्टूडेंट्स लॉग टी होता है हमारा। प्लस सारे दोनों टर्म लॉग में आई तो सी हमारा क्या हो जाएगा? लॉग सी में हो जाएगा। कॉन्स्टेंट टर्म कोई भी आता है इंटीग्रेशन के साथ। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं? Log x is equal to log t की वैल्यू हमने क्या की थी? लॉग वाई पुट की थी। तो लॉग वाई पुट कर दिया मैंने प्लस लॉग सी इसको आप लॉग की प्रॉपर्टी से करना चाहो तो वो आपके आंसर में वो दे रखा तो उससे कर ले तो इतना छोड़ दोगे तो भी हमारा आंसर बिल्कुल ठीक है। तो स्टूडेंट्स ये हो गया हमारा आंसर। अब चलते हैं क्वेश्चन नंबर एट की तरफ़ कि क्वेश्चन नंबर एट क्या है स्टूडेंट्स हमारा। क्वेश्चन नंबर एट दिया हुआ है एक्स की power five d y by d x is equal to minus y की पावर फाइव। तो स्टूडेंट्स हमारे दो वेरिएबल है तो दो वेरिएबल का हमारे सेम हमारा मेथड होगा। तो हमारा सेम मेथड होगा। तो क्या हो गया एक्स की पावर फाइव क्या करेंगे स्टूडेंट्स डी एक्स तो उस साइड चला जाएगा d y is equal to minus y d x ये हो गया स्टूडेंट्स हमारा। अब क्या करेंगे वाई के नीचे वाई वाले टर्म को लेके आएँगे तो ये क्या हो जाएगा? माइनस वाई की power five is equal to ये उस तरफ़ चला जाएगा तो वन अपॉन एक्स की पावर फाइव डी एक्स ये हो गया स्टूडेंट्स हमारा ये इस तरफ़ आया तो वाई के नीचे वाई वाला वेरिएबल हो गया, ये उस तरफ़ गया तो एक्स के नीचे एक्स का वेरिएबल हो गया। अब क्या करेंगे? इंटीग्रेशन बोथ साइड क्या करेंगे? इंटीग्रेशन बोथ साइड अब इसका इंटीग्रेशन कैसे करेंगे? देखो स्टूडेंट्स इसको मैं क्या लिख सकता हूँ? इंटीग्रेशन माइनस का तो बाहर ले लेते हैं हम। तो y की पावर माइनस फाइव ऊपर चला जाएगा तो माइनस की five d y is equal to integration x की power minus five d x इसको ये लिख सकते हैं स्टूडेंट्स हम दोनों साइड। अब देखो, किसी भी पावर का इंटीग्रेशन हम करते हैं, देखो मैं इधर बता रहा हूँ। एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन करना है तो स्टूडेंट्स एक्स स्क्वायर का इंटीग्रेशन करते हैं x square plus one power में वन ऐड कर दिया और जो सेम पावर है वो नीचे लिख दिया। ऐसे करते हैं तो इसका क्या आएगा? Y की power minus five plus one upon minus five plus one, ये हो गया। Is equal to इसका भी सेम होगा, x की power minus five plus one upon minus five plus one plus c हो गया स्टूडेंट्स। तो इसको देखो <coughs> सॉरी स्टूडेंट, तो इसके लिखेंगे y की पावर माइनस चार अपॉन माइनस फोर हो गया इज इक्वल टू एक्स की पावर माइनस चार अपॉन माइनस चार प्लस सी। तो स्टूडेंट्स इसको हम क्या लिख सकते हैं, देखो माइनस से माइनस कैंसिल हो गया, पॉजिटिव हो गया हमारा ये। तो y ऊपर की y की पावर क्या है, माइनस में, तो नीचे आ जाएगी तो पॉजिटिव हो जाएगी। तो इसको हम क्या लिख सकते हैं, वन अपॉन वाई की पावर फोर, और इसके साथ फोर है तो फोर लिख दिया, इज इक्वल टू इस तरफ़ भी क्या करेंगे, हमारा क्या रहेगा, माइनस का साइन, क्योंकि माइनस का फोर है, तो वन बाई फोर एक्स की पावर चार प्लस सी। स्टूडेंट्स ये क्या हो गया हमारा आंसर।
अब चलते हैं स्टूडेंट्स क्वेश्चन नंबर नाइन्थ पे। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ क्या है हमारा? क्वेश्चन नंबर नाइन्थ हमें दिया हुआ है students d y by d x is equal to sine inverse x. क्या दिया हुआ है? साइन इनवर्स एक्स। तो d y by d x, तो साइन एक ही वेरिएबल हमारा, तो क्या हो जाएगा? Sine inverse x d x हो गया स्टूडेंट हमारा। देखो इंटीग्रेशन बोथ साइड कर देंगे स्टूडेंट्स। अब इंटीग्रेशन बोथ साइड करेंगे तो dy का क्या हो जाएगा? Y हो जाएगा इज इक्वल टू। अब साइन इनवर्स का इंटीग्रेशन स्टूडेंट देखो, अब इसके लिए हम कौन सा रूल लगाएंगे? आईलेट रूल। कौन सा रूल लगेगा? आईलेट। और हमारा u into we का इंटीग्रेशन जो मल्टीप्लाई मेथड हमारा रहता था इंटीग्रेशन, उसके लिए हम आईलेट रूल यूज करते थे, उसका यूज करेंगे। तो साइन इनवर्स एक्स इसका करेंगे तो इधर हम वन मानेंगे और डी एक्स इसका करेंगे स्टूडेंट्स। आईलेट रूल का मतलब होता है सबसे पहले इनवर्स फंक्शन लेंगे, उसके बाद लॉगरिथम, उसके बाद एल्जेब्रिक, उसके बाद ट्रिग्नोमेट्रिक और उसके बाद एक्सपोनेंशियल फंक्शन हम लेंगे। तो इस इधर इनवर्स पहले ही है तो हमारा कोई दिक्कत नहीं, पहले इसको यू मानेंगे और इसको वी मानेंगे। तो इसका मैंने क्या फॉर्मूला बताया था स्टूडेंट्स, तो मैं आपको देखो इधर ही करके बता रहा हूँ डायरेक्ट। You तो हम एज इट इज लेते हैं, ये यू हो गया और इधर वन ले लेते हैं, u as it is, sine inverse x as it is ले लिया, इंटीग्रेशन ऑफ v इसका इंटीग्रेशन तो वन डी एक्स। अब माइनस का साइन स्टूडेंट्स, इंटीग्रेशन का साइन। अब u का डिफरेंशिएशन, इसका डिफरेंशिएशन, इसका डिफरेंशिएशन क्या होता है? One upon under root one minus x square होता है स्टूडेंट, ठीक है। अब इंटीग्रेशन किसका करेंगे? इंटीग्रेशन इसका दोबारा करेंगे, x का क्या, वन का क्या होगा लिख दिया मैंने एज इट इज, और फिर इसका पूरे का क्या होगा स्टूडेंट्स, इंटीग्रेशन के लिए दोबारा dx, क्योंकि हमारा इसका दोबारा आने के बाद दोबारा ये होगा, इंटीग्रेशन होगा। तो y is equal to sine inverse x, और वन का करेंगे तो स्टूडेंट्स क्या जाएगा x, तो x लिख दिया माइनस इंटीग्रेशन, ये तो एज इट इज हो गया under one upon under root x square, one का करेंगे तो क्या हो जाएगा x स्टूडेंट्स, तो मैं इधर x लिख लेता हूँ और उसके दोबारा इंटीग्रेशन करना है तो डी एक्स पीछे लिख रखा है मैंने, तो डी एक्स हो गया स्टूडेंट। अब देखो y is equal to x sine inverse x लिख सकता हूँ इसको मैं। और स्टूडेंट देखो अब इसको क्या करेंगे, इसको हम क्या करें स्टूडेंट, देखो मैं इधर ही बता रहा हूँ आपको रफ में, t is equal to one minus x square put कर ले, तो d t upon d x क्या आ जाएगा हमारा, माइनस टू एक्स हो जाएगा, क्योंकि वन तो जीरो हो जाएगा डिफ्रेंशिएशन, तो d t upon minus two x is equal to d x आ जाएगा हमारा, ये वैल्यू आ जाएगी स्टूडेंट्स हमारी डी एक्स की। अब देखो integration x as it is, इसको क्या मान लेंगे, टी मान लिया अंदर वाले को, डी एक्स की वैल्यू क्या आई है d t upon minus two by x, sorry students minus two x, तो एक्स से एक्स कैंसिल हो गया और माइनस माइनस क्या हो जाएगा प्लस हो जाएगा, तो y is equal to x sine inverse x minus माइनस माइनस प्लस हो गया तो मैंने प्लस कर दिया। इंटीग्रेशन अब अंडर रूट टी को क्या लिख सकता हूँ? माइनस वन बाई टू अब इसका इंटीग्रेशन करेंगे स्टूडेंट देखो मैं इधर ही कर रहा हूँ तो प्लस वन पावर में और नीचे minus one by two plus one तो इंटीग्रेशन का साइन हमारा कैंसिल हो जाएगा और प्लस सी तो स्टूडेंट्स इसको सोल्व करके लिखेंगे तो हमारा टी वन बाई टू आ जाएगा, ऊपर पॉजिटिव का, और नीचे माइनस वन बाई टू हो जाएगा तो टू ऊपर चला जाएगा तो इसको आप सोल्व करके लिख रहे अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं, जो क्वेश्चन नंबर टेंथ है। क्वेश्चन नंबर टेंथ हमें दिया हुआ है ई की पावर एक्स ई की ई की power x tan y d x plus one minus e की power x secant square y d y is equal to zero. Students तो दो वेरिएबल आपको क्लियर दिख रहे हैं इसमें तो हम इसको क्या ले सकते हैं? ई की power x tan y d x is equal to minus one minus e की power x secant square y d x students. ये हो गया students sorry students d y हमारा डी वाई इधर। तो ये हो गया, अब डी एक्स वाले वेरिएबल्स को एक तरफ़ ले जाओ डी वाई वाले को वाई वाले को एक तरफ़ ले जाओ तो इधर डी एक्स है तो, तो मैं इधर डी तो ई की पावर एक्स डी एक्स इधर से ई की पावर एक्स वाले क्या है? वन माइनस ई की पावर एक्स स्टूडेंट्स मतलब मैंने एक तरफ़ लिख लिया। इधर माइनस का साइन है secant square y d y तो इधर से वाई का हमारा इसके नीचे आ गया स्टूडेंट्स हो गया? अब देखो इंटीग्रेशन बोथ साइड हमने इंटीग्रेशन बोथ साइड कर दिया स्टूडेंट्स अब दोनों को सोल्व कैसे करेंगे? देखो मैंने पीछे क्वेश्चन समझाया था आपको। सेम वैसे ही t is equal to one minus e x put कर ले। तो d t upon d x कितना आ गया स्टूडेंट्स हमारा इधर से? माइनस ई की पावर एक्स इधर क्या we put कर ले? टेन वाई को। सब्सटीट्यूशन मेथड स्टूडेंट्स जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। आपने इंटीग्रेशन नहीं पढ़ा है तो उधर से देख लेना, मैं डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँगा। तो d v upon d y तो इधर से क्या हो जाएगा? टेन एक्स टेन वाई का सीकेंट स्क्वायर वाई और d v upon secant square y is equal to d y तो हमारे इधर से डी वाई की वैल्यू आ गई और इधर देखो डी टी अपॉन ई की पावर माइनस ई की power x is equal to d x आ गया। तो दोनों की वैल्यू आ गई। अब हम क्वेश्चन के ऊपर चलते हैं, देखो। इंटीग्रेशन ई की पावर एक्स इसकी हमने क्या माना? टी माना था। और डी एक्स की वैल्यू क्या है? डी टी माइनस ई की power x is equal to minus का साइन बाहर ले लेते हैं स्टूडेंट्स तो क्या हो गया? सीकेंट स्क्वायर वाई अपॉन ये टी माना था हमने, और इसकी वैल्यू कितनी आई है? D v upon secant square y तो स्टूडेंट्स इसको वी माना था। वी हो गया तो सीकेंट स्क्वायर we से सीकेंट स्क्वायर वाई कैंसिल हो गया ई की पावर एक्स से ई की पावर एक्स कैंसिल हो गया, और ये भी माइनस आ जाएगा, ये भी माइनस तो माइनस माइनस हमारे दोनों कैंसिल हो जाएँगे। तो इधर कितना बचेगा? One by t one by t किसके इक्वल होता है? किसका डिफ्रेंशिएशन होता है? इसका इंटीग्रेशन क्या होता है? लॉग टी प्लस Log c is equal to one by v का क्या होगा? लॉग वी तो लॉग टी की वैल्यू हमने क्या ली थी? वन माइनस ई की पावर माइनस ई की power x is equal to log v v की वैल्यू हमारी क्या थी स्टूडेंट्स टेन वाई तो स्टूडेंट्स ये इसका हो गया आंसर स्टूडेंट्स तो इस प्रकार स्टूडेंट्स आज हमने एक्सरसाइज 9.4 का जनरल सॉल्यूशंस हमारे जो सेपरेशन वेरिएबल्स मेथड से हमने सोल्व करना सीखा, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से। हर बार क्वेश्चन एक्सरसाइज पूछे जाते हैं। तो आज मैंने क्वेश्चंस वन टू टेन लिए। नेक्स्ट लेक्चर फाइव होगा, मैं उसमें टेंथ के बाद जितने क्वेश्चन एक्सरसाइज में बचे उसके ऊपर लेने की कोशिश करूंगा। तो स्टूडेंट्स आज हमने जो सीखा है वेरिएबल को सेपरेशन करना, अलग अलग करके और उनका इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन की हेल्प से उनको सोल्व करना सीखा। तो अगर स्टूडेंट्स आपने, मैं फिर बोल रहा हूँ, अगर इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन नहीं सीखा तो वो पहले सीखना पड़ेगा, उसके बाद ही आपको Differential Equation समझ में आएगी, क्योंकि ये Differential Equations इंटीग्रेशन और डिफरेंशिएशन का एक पार्ट है, इसके बिना ये सॉल्यूशन, इसका सोल्व क्वेश्चन हम नहीं कर पाएंगे। तो स्टूडेंट्स आज हमने दो वेरिएबल्स का सीखा और वन वेरिएबल का, दोनों का सीखा कि कैसे कैसे करते हैं। तो स्टूडेंट मेरे यूट्यूब चैनल का नाम है SACHIN MATH CLASSES। Please like my video, subscribe my channel and press the bell icon notification for new video. Thank you students.